इस वीडियो में आपको टू वर्ट सेंटेंसिस प्रोवाइट किये जाएंगे यानि के आप दो लफजों से इंग्लिश बोलना शुरू कर सकते हैं यानि आपको बिलकुल भी इंग्लिश नहीं आती है और आप यह सोच रहे हैं कि शायद कभी हमें इंग्लिश आएगी भी नहीं तो इन टू वर्ट से आप आज से ही इंग्लिश बोलना शुरू करें क्यूंके छोटे-छोटे फिकरात हैं तो आप जल्दी सीख भी सकेंगे औ और अच्छे तरीके से इंग्लिश बोल भी सकेंगे और प्रैक्टिस आपने साथ-साथ करनी है क्यूंकि आप जितने भी आप कोर्सिस कर लें और जितनी भी वीडियो देख लें लेकिन अगर आप प्रैक्टिस नहीं करते तो आप कभी भी इंग्लिश नहीं सीख सकते प्र जो परेक्टिस्य में खika दोश्च कर ने का जानते हैं था इसी पिर यह यानद आयज मुह शोच ये दिन a अन्यार टांस सब्सक्क्राइब करते हैं तो चलें फिर वीडियो को start करते है सबसे पहला tense है कुछ बोलो यानि ऐसी situation जिसमें आप किसे से बात कर रहे हैं और वो इंसान कुछ बोल नहीं रहा और आप बोलते ही जा रहे हैं तो आप उसको कहेंगे say something कुछ बोलो कुछ तो बोलो say something next one is उठ जाओ get up ध्यान से सुनो listen carefully जोर से बोलो speak loudly speak loudly नहालो take back take back मैं मुद्टफिक हूँ या ऐसी situation जिसमें आप किसी से satisfied हो गए हैं और आप कह रहे हैं कि हाँ मैं आपके साथ हूँ तो क्या कहेंगे इंग्लिश में I agree I agree ठीक है all right या फिर बिल्कुल ठीक यानि ऐसी situation जिसमें आप कह रहे हो कि बिल्कुल सही कह रहे हूँ बिल्कुल ठीक तो उसमें क्या कहेंगे all right next one is इससे संभालो handle this handle this जल्दी करो hurry up hurry up उससे पकडो hold it hold it मुझे लगता है I feel I feel या इसकी जगा आप यह भी कह सकते हैं I think I think खड़े हो जाओ stand up stand up यहां देहान दो यानि ऐसे situation जहां पर आप किसी को कुछ समझा रहे हैं तो आप उसको कहेंगे कि देहान कहीं हो रहा है यहां देखो यहां देहान दो focus here focus here लेकिन क्यों but why but why मुझ पर यकीन करो believe me believe me मुझे फॉन करो call me call me खामोश हो जाओ keep quiet keep quiet मुझे ढूंडो find me find me जा कर खेलो go and play go and play next one is कहां है where is where is इससे धोले rains it rains it कभी नहीं never never मेरे पीछे आओ follow me follow me कोई बात नहीं never mind never mind इससे समझाओ explain it explain it अंदर आओ कामिन कामिन किस के लिए for which for which ले लो have it have it दूर रहो stay away stay away इसे छोडो leave it leave it इसे दोहराओ repeat it repeat it लडो मत don't fight don't fight तैयार हो जाओ get ready get ready चालो मत या फिर मुल्त भी न करो don't postpone don't postpone दुबारा कोशिश करो try again try again खुश रहो be happy be happy तीधे खड़े रहो stand still stand still फरकत ना करो या हिलो मत don't move don't move ताथ आओ come along come along यहाँ देखो look here look here चलो भी come on come on होसला रखो या फिर सबर रखो have patience have patience मुझे देखो या मेरी तरफ देखो look at me look at me मिलते हैं see you see you या see you again यानि फिर मिलते हैं उसका पीछा करो follow him follow him the next one is यह हैरत अंगेज है यानि ऐसे situation जिसमें आपको कुछ दिखाया जा रहा और आप कहरे हो कि बहुत अच्छा है यह तो तो क्या कहेंगे इसको इंग्लिश में it's amazing it's amazing फिर भी शुक्रिया thanks anyway thanks anyway जिसमें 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 आप किसी के बारे में बात करें और वो अचानक आ जाए तो आप क्या कहेंगे nice timing nice timing और तेज़ चलाओ drive faster drive faster उसने मना कर दिया he refused he refused इसे खतम करो यानि ऐसे situation जिसमें छोटे बच्चों को खाना खिलाए जा रहा है और हम उन्हें कहते हैं कि खतम करो इसे पूरा खतम करने finish this finish this इसे चखो taste this taste this मुझे याद रखना remember me remember me hope करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी if you like this video please do like, share and subscribe my channel and click the bell icon to never miss the upcoming video update and also give me a feedback in the comment section thanks for watching be happy and stay with us inshallah see you in the next video Allah Hafiz